पेरिस ओलंपिक में दो ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली मनु भाकर के स्वागत की हरियाणा में भव्य तैयारी की जा रही है। फरीदाबाद में सोसाइटी के अलावा मनु की मां सुमेधा और पिता रामकिशन अपनी बेटी की सफलता पर बड़ा उपहार देने की तैयारी में है। मनु को बड़ी गाड़ियों और गोल्ड का बड़ा शौक है। ऐसे में मां सुमेधा बेटी के वापस आने पर उसकी मनपसंद कार लैंड रोवर डिफेंडर व हार्ले डेविडसन बाइक गिफ्ट में देने की तैयारी कर रही है। सुमेधा भास्कर ने बताया कि बेटी जो कहेगी वही गाड़ी उसे खरीद कर देंगे। इसके लिए कार एजेंसियों से बात हो रही है। शूटिंग के शुरुआती दौर में जब वह चरखी दादरी से गुरुग्राम होते हुए doctor Karni Singh shooting range आती जाती थी तो गुरुग्राम स्थित एक कार एजेंसी की ओर इशारा करते हुए कहती थी कि जिस तरह की महंगी कारें खड़ी हैं, उसी तरह की लेनी है। सुमिता ने बताया कि मनु के जन्म के समय वो भिवानी के विकास नगर में रहने लगी थी। मनु सुबह चार बजकर बीस मिनट पर पैदा हुई थी। उसी दिन सुबह दस बजे से मेरा संस्कृत ओरिएंटल ट्रेनिंग की परीक्षा थी। मनु की मौसी अनीता प्राइवेट स्कूल में नौकरी करती थी। वहां से छुट्टी लेकर अस्पताल आई और भिवानी के परीक्षा केंद्र में जाकर सुपरिटेंडेंट से मेरी कहानी बताई। उसने परीक्षा देने की अनुमति से इनकार कर दिया। अनीता ने पैर पकड़कर मिन्नतें की, तब उन्होंने परीक्षा की अनुमति दी। एक सप्ताह से अधिक समय तक अनीता मनु और मुझे संभालती रही। उसने अपनी नौकरी दांव पर लगा दी थी। भारतीय ओलंपिक संघ के सूत्रों के मुताबिक दो ब्रॉन्ज मेडल जीतने के बाद पेरिस ओलंपिक में मनु भाकर क्लोजिंग सेरेमनी में भारतीय दल की फ्लैग बियरर बन सकती हैं। हालांकि इस संबंध में अभी औपचारिक ऐलान होना बाकी है। मनु भाकर का जन्म 18 फरवरी 2002 को हुआ था। वो हरियाणा के झज्जर जिले के कौरैया गांव की रहने वाली है। उनके पिता रामकिशन भाकर मर्चेंट नेवी में है। एक दिन मनु अपने पिता के साथ शूटिंग रेंज में घूम रही थी। अचानक मनु शूटिंग करने लगी। उसने बिल्कुल बीच में 10 नंबर टारगेट का निशाना साधा। यह देखकर पिता ने मनु को शूटिंग करने के लिए प्रोत्साहित किया और बंदूक खरीद कर दी। मनु को नेशनल कोच यशपाल राणा ने शूटिंग के गुर सिखाए। शूटिंग से पहले मनु खुद को कराटे, थांगटा, टांता, स्केटिंग, स्विमिंग और टेनिस में आजमा चुकी हैं। कराटे, थांगटा और टांता में मनु नेशनल मेडलिस्ट है। टांता में तीन बार की नेशनल चैंपियन है। स्केटिंग में स्टेट मेडल जीत चुकी हैं। उन्होंने स्कूल में स्विमिंग और टेनिस खेला है।
अपने आसपास से जुड़े ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए देखते रहें Ambala Breaking News. हमें फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और अपने एप्पल और एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर से हमारी app Ambala breaking news download करें।